वेगाइस विलकम बैक तो माई चैनल तो बहुत बहुत स्वागत है आपका और्गैनिक फारूम में तो आज की वीडियो में आपके लिए गिलोई में लाया हूं जिससे आपको जैसे की बुखार आता है और आप उसका काड़ बनाके पीते हैं और आप देख सकते हैं हमने और आप इसकी दूसरी वह भी आल की है हाँ अधे पैड़तन ही और आप इसकी खुब्यक्ती भी देख सकते हैं सब्सक्राइं जितनी यह काम परती है जब आपर करांद ने आंगे अगर आप इसे अपने घर पर लगाएंगे और हमने यह महां से लाई थी जहां पूरी कसी होई थी घाईशी है और अब देख सकते हैं अंदर से यह कितनी फैल रखी है जी देखिये पूरा गिलोई गिलोई से हां सच रखा है और आप अगर इसकी हो करें इससे हमें कितना फाइदा होता है एक तो हमारी तबेत का फाइदा होता है जैसे कि हमारी कभी तबेत खराब हो गई तो हम इसका काड़ा मना के पी सकते हैं और दूसरे फाइदे की बात तो यह है कि यह हमारा गार्डन सजा रहा है और अब देख सकते हैं कि इस पर कितनी ग्लोटिंग होती है और यह हमारा गार्डेन कितना सजा रहा है और तीसरा पॉइंट यह होता है आपका जब यह छोटी होती है तो यह बहुत पतली होती है और जासी यह बड़ी होने बैड़ दाती है तो कैसे बहुत मोटी होती है और का वजन बहुत होता है क्योंकि एक वागर हमने इसके ओपर यह गिलोई चड़ गई थी और यह पूरा निच्छे आ गया था तो आप देख सकते हैं काईस कि लोई पे कितनी फ्लावर है और आप यहां देखिए यह फैल कितने रखी है बहाई साहब यह कितने से कितने दूर जा सकती है और महां देखिए कैरी में भी गिलोई ही लगाई है काईस यहां देखिए यहां एक गेड बन रखएं गिलोई का आप देख सकते हैं गिलोई हमारी basketball को कितना यारा पनाता है और हमारी कितनी घ्रट करता है आप देखिए और यह देखिए यहां हर वी का वें प्यार आप क्यवा स्नाब्कल मैंने और से लाया था ताउ जी थी ऑजमें उजब़े गई थे और हमें यरुईं का पेड़ मिला, हमने इसे ला लिया और यह उसक्ष्क करीबन इतना था, यहां से, यहां से, यहां तक और आज आप देख सकते हैं किसे कतिना बड़ा हो गया है और रूही भी इस पह आएंगी अब आप देख सकते हैं पिछली बार इस पहलकी हलकी रूही और आप में गार्डन को देखें बाहर से किल्स अपना फूट लग रहा है कॉमेंट में बताईएगा प्लीज कि किस किस के गर में गिलो ही लग रही है तो गाइस आज के लिए इतना ही था तो बाई बाई और मिलते हैं अगली वीडियो में तो बाई बाई